Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो चलिए इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखिए और आप इस वीडियो से थोड़ा सा मोटिवेट होइए, जिससे आप अच्छे से पढ़ाई कर सकें। पढ़ाई कर सकें क्या मतलब, जो भी स्टूडेंट बीएससी नर्सिंग की तैयारी कर रहे हैं मेरे चैनल के माध्यम से बीएससी नर्सिंग 2024 के लिए, तो या कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो या फिर एम्स हो, अटल बिहारी वाजपेयी, राजस्थान, झारखंड, बिहार, कहीं के भी आप BSc nursing paramedical pharmacy entrance exam की अगर तैयारी कर रहे हैं तो देखिए मेरे चैनल के थ्रू तैयारी कर रहे हैं तो मैं भी तो एक स्टूडेंट ही हूँ ना, स्टूडेंट ही हूँ मैं भी। अब स्टूडेंट हूँ बीएससी नर्सिंग फोर्थ ईयर का, फाइनल ईयर का स्टूडेंट हूँ मैं भी। अब देखिए ये मैं इसलिए दिखा दे रहा हूँ, दिखाना नहीं चाह रहा था लेकिन दिखा दे रहा हूँ, तो आप लोग थोड़ा सा मोटिवेट होइए और अपने अच्छे से अपनी पढ़ाई को इम्प्रूव करिए ताकि 2024 में आपका सिलेक्शन गवर्नमेंट कॉलेज में हो जाए। अब गवर्नमेंट कॉलेज में देखिए उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय सैफई इटावा, सैफई इटावा में ये गवर्नमेंट कॉलेज है, ये भी गवर्नमेंट कॉलेज है। यहाँ से बीएससी नर्सिंग में कर रहा हूँ। तो ये देखिए ये मेरा अभी एग्ज़ाम फाइनल ईयर का एग्ज़ाम होने वाला है। तो ये देखिए 11 अक्टूबर को ही ये ये स्कीम जारी कर दी गई थी। ये देख लीजिए examination scheme 2023 BSc nursing fourth year main exam October 2023 morning session में मेरा एग्ज़ाम है, 10 बजे से 1 बजे तक एग्ज़ाम है, थ्री आवर्स का पेपर होता है। और देखिए फाइनल ईयर में ओनली मेरे तीन पेपर होते हैं, फाइनल ईयर में तीन पेपर हैं। अब तो सेमेस्टर वाइज होने लगा है ना, दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस बैच से, तो मेरा 2019 बैच है। तो पहले अब सेमेस्टर पहले नहीं होता था, पहले क्या चीज़ था, एक साल में आपको एक बार फाइनल एग्ज़ाम देना पड़ता है और आपके तीन इंटरनल एग्ज़ाम होते थे। लेकिन अब तो सेमेस्टर वाइज होता है ना, चार चार ईयर्स, चार साल का कोर्स होता है, आठ सेमेस्टर टोटल एग्ज़ाम होते हैं, आठ सेमेस्टर आठ फाइनल एग्ज़ाम होते हैं। लेकिन पहले क्या था, पहले चार साल का कोर्स था, चार एग्ज़ाम होते थे फाइनल, और तीन हर एक साल में तीन इंटरनल एग्ज़ाम होते हैं, तो एक साल में चार एग्ज़ाम होते थे। तो देखिए अब ये पेपर जो मेरा 21 तारीख से अभी पेपर शुरू है, आज देख लीजिए आज डेट है 18 तारीख के शाम को मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, तो 18 तारीख को है। तो ये देखिए 18 तारीख को, कल ये वीडियो अपलोड मॉर्निंग में होगी 19 तारीख को। तो ये 21 से मेरा पेपर है, 21 को मिडवाइफरी एंड ऑब्स्टेट्रिक नर्सिंग है, मतलब गायनी है, तो ओबीजी। तो ये देखिए ये फर्स्ट पेपर है, फिर उसके बाद 21 22 को छुट्टी है, 22 को हॉलीडे है, तो ये हो जाएगा। फिर 23 को सेकंड पेपर है, community health nursing second CHN का पेपर है, सेकंड पेपर हो गया। फिर उसके बाद 24 को हॉलीडे है, फिर आपका 25 का पेपर है मेरा management and nursing services and education. तो ये तीन पेपर ओनली हैं फोर्थ ईयर में, ओनली तीन पेपर हैं, दो प्रैक्टिकल है, एक प्रैक्टिकल आपका ओबीजी का होगा, एक कम्युनिटी का होगा, मैनेजमेंट का प्रैक्टिकल नहीं होता है। तो फिर पेपर मेरा 25 को फिनिश हो जाएगा। अब 25 को फिनिश हो जाएगा तो मैं सोच रहा हूँ कि 27 या 28 से आपकी जो क्लासेस न्यू बैच के लिए स्टार्ट की जाए।
अभी इसका examination hall faculty of nursing यहीं पे है, वीनू जहाँ पे आपका एग्जामिनेशन हॉल यहाँ पे है। तो हर एक गवर्नमेंट कॉलेज में एग्जामिनेशन हॉल, प्राइवेट कॉलेज में भी एग्जामिनेशन हॉल होते ही हैं, तो वहीं पे है, कहीं जाना नहीं है, कैंपस में ही है। तो हॉस्टल से थोड़ी दूर है, 500 मीटर दूरी है, वहाँ पे एग्ज़ाम होगा। तो ये चीज़ है। लेकिन अब आपको काफ़ी स्टूडेंट कह रहे हैं कि न्यू वीडियो सेशन कराइए, लेकिन मैं टारगेट दिया हूँ पहले फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और नर्सिंग एप्टीट्यूड, जीके, इंग्लिश, ये तीन मिला के जो अटल बिहारी वाजपेयी के अगर आपको एंट्रेंस देना है तो इन सभी सब्जेक्ट को पढ़ने हैं। और अगर आपको एम्स बीएससी नर्सिंग देना है, AIIMS BSc nursing only girls के लिए होता है, बॉयज उसमें अप्लाई नहीं कर सकते, तो उनको तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और जीके ओनली पढ़ना है। तो आपको 750 वीडियो मैंने प्लेलिस्ट वाइज बताता रहता हूँ, उन्नीस, अट्ठारह, उन्नीस वीडियो पढ़ चुकी है, आप जाके वीडियो रिवाइज करें। कैसे भी वीडियो रिवाइज करने हैं, प्रीवियस वीडियो 18-19 वीडियो बन चुकी है, तो उस पर जाके देखिए। और मेरा पेपर जैसे ही फिनिश हो जाएगा, 25 तारीख को फिर ख़त्म हो जाएगा, फिर प्रैक्टिकल दो बचेंगे, तो 27, 28, 29 तारीख से हो सकता है क्लासेस स्टार्ट कर दी जाए न्यू सेशन के लिए। लेकिन आपको 750 वीडियो 100% उसको देखनी चाहिए, क्योंकि वो अगर वो देख लेते हैं ना तो आपको एक, आपको कहते नहीं कि हर एक क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे। फिर जब नया सेशन मैं चालू करूँगा तो मैं हमेशा चीज़ें वही कवर करूँगा जो अभी कवर नहीं हुआ है। तो आप 750 वीडियो देख लीजिए। और मेरा पेपर है तो मुझे भी तो पढ़ना ही रहता है, मैं कैसे मैनेज करता हूँ, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि अगर इसमें फोर्थ ईयर में एक किसी भी सब्जेक्ट में सप्ली लगी, फेल हुए किसी में, तो 6 मंथ 1 ईयर आप एकदम बैक कर जाएंगे, 1 साल आपका, एक साल आपका बेकार चला जाएगा। तो इसमें भी मुझे तो मेहनत करनी पड़ेगी ना, क्योंकि ये अच्छे से पढ़ना पड़ता है। अब डेली मैं 12-13 घंटे पढ़ रहा हूँ तो फिर जाके ये कवर चीज़ें हो पा रही हैं। तो क्योंकि लास्ट मैं अभी शुरू से ज़्यादा पढ़ा नहीं था, क्योंकि यूट्यूब के चक्कर में वीडियो बनाता रहता था, आप लोग की हेल्प करता रहता था। तो चलिए कोई बात नहीं है, आप लोग अच्छे से, आप मुझसे ज़्यादा भी पढ़ें अभी प्रेजेंट टाइम में, और आप 2024 में आप लोग का सिलेक्शन होना चाहिए। बस इतना ही था इस वीडियो में बताने का मकसद कि मेरा एग्ज़ाम चल रहा है, मैं अभी बिजी काफ़ी हूँ, तो आप भी ऐसे ही बिजी रहिए, अपने टाइम को हर एक सेकंड हर एक मिनट को यूटिलाइज़ करिए। इधर उधर अभी टहलने टहलना बंद कर दीजिए, थोड़ा सा अपना अभी अपना सराउंड में जो भी चीज़ें अभी हैं उसको अवॉइड करिए और पढ़ने पे फोकस करिए। सिलेक्शन 100% 2024 में हो जाएगा। लेकिन वही है, जितनी चीज़ें बताई गई हैं उतनी चीज़ें आप लोग कर लीजिए। बुक्स के लिए मैंने बताया 3 बुक्स आपको परचेज करनी है, वो देख लीजिएगा, वीडियो बनी हुई है बुक्स से रिलेटेड, वो देख के बुक्स परचेज कर लीजिए। और 750 का वीडियो का टारगेट दिया हूँ, ये तो आपको रिवाइज करने ही है, चाहे जैसे रिवाइज करें। फिर उसके बाद न्यू सेशन कराऊंगा, उससे हो जाएगा, पूरा कवर करा दूंगा, पूरा सिलेबस कराऊंगा और पूरा सिलेबस करा कराया भी हूँ अभी, तो कर, फिर करा दूंगा जितना भी हो पाएगा। और कहीं पे भटकने की आवश्यकता नहीं है इधर उधर, 10-5 वीडियो जाके देखिए। अगर आप तैयारी करते हैं 10 से 20 वीडियो चैनल पे देखिए, समझ में नहीं आता फिर कहीं दूसरी जगह जाइए। दूसरी जगह तभी जाइए जब समझ में चीज़ें ना आती हों, क्योंकि दूसरी जगह जाएंगे।
वही क्वेश्चन मिलेंगे, कोई क्वेश्चन नया नहीं बताएगा, वही क्वेश्चन सब मिलेंगे। तो आप यहीं से कर लीजिए, सभी क्वेश्चन हो जाएंगे, कोई भी क्वेश्चन मैं छोड़ा ही नहीं हूँ। Physics, chemistry, biology, nursing aptitude, कोई भी क्वेश्चन, और कोई भी क्वेश्चन बाहर से आएगा भी नहीं, ये भी कंसेप्ट है। अगर मान लीजिए अटल बिहारी में 200 क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, तो 150 के ऊपर क्वेश्चन एकदम वीडियो से मिलेंगे बस। बट आप उसको नोट्स बनाइए, प्रॉपर रिवाइज करिए, सिली मिस्टेक नहीं होना चाहिए एग्जाम में। सिली मिस्टेक हो जाता है थोड़ा थोड़ा, लेकिन वही तो रिवाइज जितनी बार करेंगे तो आपका सिली मिस्टेक कम हो जाएगा। तो चलिए, I hope आप समझ गए होंगे तो सब चीज़ें, और अच्छे से पढ़ाई करते रहें, सिलेक्शन हो जाएगा 2024 में, ये विश्वास रखिए। Thank you.